कुछ दिन पहले लंदन में भारतिय दूतावास के सामने खालिस्तानियों ने प्रदर्शन किया था, जिसके बाद भारत ने कड़ी आपत्ती जाहिर की थी, अफ़तार सिंग खांडा का नाम इस खटना में आया था, खालिस्तान का समर्थक और अमरितपाल को गाइड करने वा पिछले हफते अफ़तार सिंग खांडा को हॉस्पिटल में भरती कराया गया था, खांडा के समर्थकों ने उस अस्पताल में जहर देनी की आशंका जाहिर की थी, अफ़तार सिंग खांडा खालिस्तानी लिबरेशन फोर्स का मुख्या था, खांडा पंजाब के मोगा का र चुपा कर रखने में खांडा ने ही मदद की थी खांडा को ब्रिटेन में भारतिय दूतावास पर हुए हमले और तिरंगे के अपमान के बाद गिरफतार किया गया था आपको बता दे 1988 में खांडा के चाचा बलवन सिंग खुकराना को सुरक्षा बलो ने एक इंकाउंटर में मार गिराया था खांडा के पैदा होने के तीन साल बाद ही तीन मार्च 1991 को उसके पिता कुलवन सिंग खुकराना का भी सुरक्षा बलो ने इंकाउंटर कर दिया था अफ्तार के पिता और चाचा दोनों ही खालिस्तान फोर्स में एक्टिव मेंबर थे अफ्तार का मामा गुजरंट सिंग बुद्ध सिंग वाला खालिस्तान लिबरेशन फोर्स का प्रमुक था 22 साल के उमर में खांडा पढ़ाई के लिए ब्रिटेन गया यहां वो खालिस्तानियों से संपर्क में आया और फिर खालिस्तानी मोमेंट का एक्टिव मेंबर बन गया इसके बाद अफ्तार सिंग खांडा अकाली दल संगठन से जुड़ गया खांडा के बारे में कहा जाता है कि वो बम बनाने में माहिर था सुरक्षा अजेंसियों की माने तो खांडा आईडी और दूसरे तरह के हाथियार चलाने में भी माहिर था उससे भारत लोटने से पहले अमरित पाल को मिशन खालिस्तान के तहट ट्रेनिंग दी थी माना जाता है कि खांडा को ब्रिटेन से लाने के लिए एनाईए काफी दूनों से कोशिस कर रही थी अमरित पाल से पहले वारिस पंजाब दे संगठन को चलाने वाले दीप सिधूर से भी खांडा की काफी अच्छी बात चुछी थी दोनों की कुछ तस्वीरे भी हैं लंडन में भारतिये दूतावास पर लगे तिरंगे को उतारने के बाद गिरफतार किया गया था